Khalistani commando force के चीफ और आतंकवादी Parmjit Singh Panjwar उर्फ मलिक सरदार सिंह ढेर हो गया है। खुफिया सूत्रों के मुताबिक 6 मई को दो अज्ञात बंदूकधारियों ने इस आतंकी को गोली मार दी। घटना को अंजाम Pakistan के लाहौर स्थित जौहर टाउन में दिया गया। परमजीत जौहर कस्बे में सनफ्लावर सोसाइटी में अपने घर के पास सुबह सुबह करीब 6 बजे टहल रहा था। इसी दौरान मोटरसाइकिल पर सवार दो अज्ञात लोग आए और आतंकी पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी, जिसे घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया गया। इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। परमजीत सिंह को जुलाई 2020 में यूएपीए के तहत भारत सरकार ने आतंकवादी घोषित किया था। पंजाब के तरन तारन के गांव में जन्मे 59 साल के Parmjit Singh Panjwar सिख उग्रवाद, हत्या, नशीली दवाओं और हथियारों की तस्करी में लिप्त था। इससे पहले वो सोहल में एक केंद्रीय सहकारी बैंक में काम करता था। इसके बाद वो पंजाब में आतंकियों के संपर्क में आया। 1986 में केसीएफ का गठन किया। वो भारत में हिंसा के लिए हथियार और नशीली दवाइयां सप्लाई करता था। परमजीत पर टाडा एक्ट समेत तमाम धाराओं में करीब 2 दर्जन मामले भारत में दर्ज हैं। अधिकारियों के मुताबिक साल 1986-87 में पंजाब में कई आतंकवादी समूहों का गठन हुआ। इसमें से एक केसीएफ भी था। कंवरजीत सिंह की मौत के बाद परमजीत सिंह इस संगठन का प्रमुख बन गया। वो बीते लंबे समय से भारत से फरार होकर Pakistan में नाम बदल कर रह रहा था। उसकी पत्नी और 2 बच्चे जर्मनी में रहते हैं। परमजीत वर्तमान में Pakistan के लाहौर में ही रहकर काम करता था। वो Pakistan के युवाओं के लिए हथियारों की ट्रेनिंग की व्यवस्था करवा रहा था। साथ ही भारत में वीआईपीज पर हमला करने के लिए हथियारों और गोला बारूद की आपूर्ति करता था। वो अल्पसंख्यकों को भारत सरकार के खिलाफ भड़काने के उद्देश्य से रेडियो Pakistan पर देशद्रोही और अलगाववादी कार्यक्रम प्रसारित कर रहा था। वो ड्रग्स की तस्करी में भी सक्रिय था और तस्करों और आतंकवादियों के बीच एक प्रमुख माध्यम था, जिसे अज्ञात लोगों ने उसके घर के बाहर ही टहलते वक्त उसे गोली मार दी। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak.